उत्तरकाशी में टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को सुरक्षित निकालने के लिए rescue operation तेज हो गया है, लेकिन नौ दिन ऑलरेडी बीत चुके हैं। टनल में फंसे लोगों को निकालने के लिए अब रोबोटिक्स मशीन का सहारा लिया जा रहा है। DRDO की रोबोटिक्स मशीन घटनास्थल पर पहुंच भी गई है। इसके अलावा सुरंग के ऊपर भी ड्रिल करने का प्लान है। सुरंग के ऊपर ड्रिलिंग के लिए जगह चुन भी ली गई है, जिसका सेटअप अगले चौबीस घंटे में होने की उम्मीद है। दो से तीन दिन में ये ड्रिल पूरी हो जाएगी। सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को बचाने के लिए rescue operation युद्ध स्तर पर जारी है। इस ऑपरेशन के तहत छह प्लान पर काम करने के लिए केंद्र और राज्य सरकार के अधिकारी सिलक्यारा में डेरा डाले हुए हैं। पिछले आठ दिनों में रेस्क्यू के लिए आई चार मशीनें और तीन प्लान फेल हो चुके हैं। अब नई रणनीति के तहत आठ एजेंसियां और I T B P एक साथ पांच तरफ से टनल में ड्रिलिंग करेगी, जिससे सभी मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाला जा सके। नए प्लान के मुताबिक टनल के ऊपर रास्ता बनाने का काम चल रहा है। टनल के प्रवेश द्वार के तकरीबन तीन सौ मीटर की दूरी पर अब ये ड्रिल किया जाना है। ग्राउंड रिपोर्ट से हम Zee News संवाददाता राम अनुज ने हमें खास रिपोर्ट भेजी है, वो आप देखिए।
वर्टिकल ड्रिलिंग के लिए बी आर ओ किस तरह के सड़क का निर्माण कर रहा है, आप देखिए कि आज rescue operation के नौवें दिन लगातार युद्ध स्तर पर कितनी चुनौतियों का सामना करते हुए इस rescue operation को अंजाम तक पहुंचाने के लिए बी आर ओ की टीम इसी तरह से एक्सीवेटर बड़ी हैवी मशीनों के जरिए और इतनी ऊंचाई पर लगातार सड़क बना रही है। चूँकि जो S C V N L की टीम है वो आगे चल कर के एक ड्रिल करेगी, जिसकी ड्रिलिंग की कैपेसिटी नब्बे मीटर से सौ मीटर तक है और उसकी पचहत्तर टन की मशीन भी यहाँ पे पहुँचनी है। और अभी तक जो जानकारी है उसके मुताबिक उड़ीसा और गुजरात से उस हैवी मशीन को यहाँ पर मंगाया जा रहा है। और आप देखेंगे कि इतना पतला ये रास्ता है और इस रास्ते के ज़रिए से ही उस इस रास्ते को तैयार किया जा रहा है जहां पर ड्रिलिंग की जाएगी और ड्रिलिंग के ज़रिए ही उस टनल में उतरने की कोशिश है जहां मजदूर फंसे हुए हैं और यही वो क्षेत्र है जहां से नीचे होकर के टनल जा रही है। ये मार्क की गई तस्वीर को देखिए, बाकायदा यहाँ पर एक रॉड लगा दी गई है और ये रेड कलर का आप जो फ्लैग देख रहे हैं ये इस बात के लिए इंडिकेशन है कि यही वो स्थान है जहाँ पर अब ड्रिल की जानी है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ की जो ड्रिलिंग होगी दो पाइपलाइन की होगी। पहली पाइपलाइन लाइफलाइन के लिए होगी, यानी जिससे खाने पीने का सामान और साथ में रेस्क्यू करने के इंस्ट्रूमेंट अब उसके थ्रू डाल करके चेक किए जाएंगे। इसी तरह से दूसरी पाइप को यहाँ से ड्रिल किया जाएगा जिसके ज़रिए पूरा rescue operation चलेगा। इस वक्त जहाँ जी मीडिया की टीम है ठीक इसी के नीचे मजदूर टनल में फंसे हुए हैं। और आप यहाँ से आगे सामने भी देखेंगे तकरीबन साठ से सत्तर मीटर के दूर पर भी एक फ्लैग इसी तरह से लगाया गया है, मार्क किया गया है कि टनल इसी पहाड़ी के नीचे से होकर गुजरता है। तो आज ग्राउंड जीरो पर आपको ये दिखा रहे हैं कि rescue operation का वो पार्ट जिसका इंतज़ार है, जिसमें S G V N L और आर वी एन एल की टीम यहाँ पर ड्रिल करेगी और ये ड्रिलिंग जो होगी वो तकरीबन पचहत्तर टन की जो मशीन है वो आएगी और ड्रिल का काम शुरू करेगी। पूरी एक टीम है जिसमें N D R F, S D R F और साथ में S G V N L, N H I D C L, O N G C और इसी तरह से बी आर ओ की मदद से पूरा एक rescue operation का जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होगा वो यहाँ से शुरू होगा। और ग्राउंड जीरो पर आपको दिखाते हैं कि ये मार्किंग हो चुकी है, यहाँ पर निशान लग चुके हैं। rescue operation अब यहाँ से किया जाएगा।
हर रोज सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से एक नया प्लान बता दिया जाता है और फिर ये कहा जाता है कि मशीन आएगी, मशीन अगले चौबीस घंटे में आएगी और दो तीन दिन लग सकते हैं। लेकिन उन परिवारों का सोचिए जिनके अपने इस टनल में फंसे हुए हैं। उत्तरकाशी में टनल में फंसे मजदूरों को निकालने की कोशिशें जरूर जारी है। ये तीन तस्वीरें रेस्क्यू अभियान के नौवें दिन की कहानी बयान कर रही है। टनल के बाहर ड्रिलिंग मशीनें रोज की तरह अपना काम कर रही हैं। अंतर्राष्ट्रीय टनलिंग विशेषज्ञ आर्नोल्ड डिक्स भी रेस्क्यू अभियान की कमान संभाल चुके हैं। उससे पहले उन्होंने पूजा अर्चना की और वहीं अब इकतालीस जिंदगियों को बचाने के लिए छह प्लान्स पर एक साथ काम किया जा रहा है और चिंता बढ़ती जा रही है हर बीतते दिन के साथ। नौ दिन बीत चुके हैं, दसवां दिन शुरू हो जाएगा। टनल रेस्क्यू के लिए अब छह प्लान पे काम किया जा रहा है, लेकिन सवाल यह है कि पहले ही दिन से इन छह प्लान पे काम क्यों नहीं शुरू हुआ? Zee News संवाददाता ग्राउंड जीरो से अंजलि सिंह मेरे साथ लाइव जुड़ रही हैं। अंजलि, अब छह प्लान पर काम किया जा रहा है, नौ दिन ऑलरेडी निकल चुके हैं। एस्केप चैनल आपने बनाया नहीं, जो कि दुनिया भर में जब भी कोई टनलिंग का काम होता है तो एक एस्केप चैनल बनाया जाता है। पहली गलती वो, जिस कंपनी को ठेका दिया गया उस कंपनी के पास उस तरीके के औजार नहीं है जिसमें इमरजेंसी की सिचुएशन में वो ड्रिल की कर सके या rescue operation को आगे बढ़ा सके, तो फिर ऐसी कंपनी को ठेका क्यों? और अब अगर छह काम प्लान पर काम किया जा रहा है तो फिर इतनी दिनों बाद इन छह प्लान पर एक साथ काम क्यों किया जा रहा है? क्या वहां प्रशासन का कोई अधिकारी जवाब आपको दे पा रहा है?
और एक और पाइप जो है डाला जा रहा है जिसकी मदद से
जी देखिए, जहां तक ये सवाल आपने पूछे शोभना जी, बिल्कुल वाजिब है और ये सवाल पूछे भी गए हैं न सिर्फ प्रशासनिक अधिकारियों से बल्कि यहाँ पर जो नेता पहुंचे हैं उनसे भी। कल यहाँ नितिन गडकरी आए थे, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री आए थे, उनसे भी ये सवाल किया गया कि जो एस्केप चैनल की आप बात कर रही हैं कि इस टनल के अंदर वो बनाई जानी चाहिए थी। जब ये सवाल पूछा गया तो नितिन गडकरी ने कहा कि हमने बहुत सारी टनल्स बनाई हैं और अभी भी देश भर में कई टनल पर काम हो रहा है। हालांकि ये एस्केप चैनल बहुत कम अवसरों पर ही काम में आई है, लेकिन ये बहुत वाजिब सवाल है जिसके लिए जवाब भी देना पड़ेगा कंपनी को। और एक जांच कमेटी भी गठित की गई है जो इन तमाम चीजों पर जो है ब्यौरा ले रही है, अधिकारियों से बात कर रही है और उसकी रिपोर्ट भी सामने आएगी। लेकिन इसके साथ ही अब चूंकि जैसे नौ दिन बीतते जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है चिंताएं भी बढ़ती जा रही हैं उन लोगों की भी जो अंदर फंसे हैं और उनके परिवार वालों की भी जो बाहर आने का इंतजार कर रहे हैं उनका। और ऐसे में अभी की ये जो तस्वीरें दिखाएं तो आपको बता देते हैं कि जो हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग का काम है वो अभी तक शुरू नहीं हो पाया है। हालांकि यहाँ पर जो ऑगर मशीन है वो अंदर प्लेस्ड है और बैकअप मशीन भी बाहर रखी हुई है, लेकिन अंदर अगर आप तस्वीरें देखेंगे तो आप यहाँ से अभी हम आंखों से मलबा देख पा रहे हैं। यहाँ से दो सौ मीटर की दूरी पर करीब जो है वो मलबा मौजूद है जिसको ड्रिल करना है। लेकिन अब सबसे ज़्यादा काम जो हो रहा है वो हो रहा है वर्टिकल ड्रिलिंग पर, यानी टनल के ठीक ऊपर जहाँ पर बी आर ओ की ओर से रोड तो तकरीबन तैयार कर दी गई है, लेकिन अब इंतजार किया जा रहा है उन हैवी वेट मशीन्स का जो ओडिशा और गुजरात से आनी है। रेलवे के जरिए इन्हें भेजा जा रहा है क्योंकि पचहत्तर टन की मशीन है और उसको एयरलिफ्ट कराना संभव नहीं था। तो उन मशीनों के आने में भी जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनका कहना है कि एक से दो दिन का वक्त अभी लग सकता है। तो जाहिर सी बात है, जो सवाल आपने पूछा कि आखिर इतना लंबा इंतजार क्यों या इतने ये जो प्लान्स अब बनाए गए हैं ये प्लान पहले ही क्यों नहीं बना लिए गए, जो यहाँ पर परिवार के लोग भी पूछ रहे हैं।
बिल्कुल, मतलब इसका मतलब अंजलि रोज एक नया झुंझुना इन मजदूरों के परिवारों को थमा दिया जाता है कि साहब कभी तो अगर मशीन आ रही है तो उसमें टाइम लगेगा, फिर कभी ये बी आर बी, जो बॉर्डर रोड है वो लोग काम कर रहे हैं। कुल मिलाकर नौ दिन बीत चुके हैं और अभी तक इन जिंदगियों की बचने की क्या चांसेस हैं वो कोई नहीं बता रहा। एक छोटा सा जवाब और दे दीजिए, क्या ये इकतालीस के इकतालीस मजदूर पूरी तरह से सुरक्षित हैं टनल के अंदर? क्या ये प्रशासन इसकी गारंटी ले रहा है या आश्वासन दे रहा है?
जी देखिए, बिल्कुल इस पर हमने सवाल पूछा और यहाँ पर जो डी एम है और अन्य अधिकारी हैं उन सब ने इसकी पुष्टि की है कि सभी इकतालीस लोग जो हैं वो अभी सुरक्षित हैं। उनसे बात की जा रही है, उनके परिजनों से लगातार उनकी बात करवाई जा रही है। एक मेडिकल टीम यहाँ पर मौजूद है जो उनके स्वास्थ्य की जानकारी ले रही है। कुछ एक लोगों को सरदर्द, उल्टी जैसी माइल्ड इलनेस वाली समस्याएं हुई थी जिनको दवाइयाँ भी भेजी गई हैं। तो लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है, मनोचिकित्सक भी तैनात कर दिए गए हैं।
ठीक है अंजलि,
जी।
ये चलिए ये एक बड़ी राहत भरी खबर है कि कम से कम प्रशासन के अंदर इतनी संवेदनशीलता तो है कि घर वालों को, देश को ये लगातार अपडेट दिया जा रहा है कि खाना उन तक पहुंचाया जा रहा है, ऑक्सीजन उन तक पहुंचाई जा रही है और मनो जो चिकित्सक है उसका भी इंतजाम किया जा रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद अंजलि, आप नजर बना के रखिए, जैसे ही कोई अपडेट होगा मैं फिर आपका रुख करूंगी।
Zee News.